Hello everyone, Praveen Kumar has this side. आज हम लोग एपिसोड 5 में बात करेंगे ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो डायरेक्ट सेलिंग प्रोफेशन में आपको बहुत जल्दी सक्सेसफुल बना सकते हैं। तो सबसे पहली जो चीज़ होती है, आप जितने भी सक्सेसफुल डायरेक्ट सेलर को देखेंगे उनके अंदर एक विज़न होता है, उनके पास अपने खुद के ड्रीम्स होते हैं। आप, आप देखा करो, जो भी पर्सन लाइफ में सक्सेसफुल हुआ है उनके पास खुद के गोल होते हैं। वो कभी भी दूसरों के गोल पर वर्क नहीं करते हैं, उनके खुद के ड्रीम्स होते हैं। Even they are in, in bottom level, even they have zero team, but they have vision. उनके पास एक अपना खुद का विज़न होता है। तो अगर आप डायरेक्ट सेलिंग के अंदर सक्सेसफुल बनना चाहते हैं तो एक विज़न के साथ स्टार्ट करिए। इवन अगर आपके खुद के विज़न नहीं है तो उस पर्सन से कनेक्ट होइए जिसके पास खुद के विज़न है। दूसरी जो चीज़ होती है डायरेक्ट सेलिंग में सक्सेसफुल बनने के लिए, उनके पास प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड होता है। Problem solving attitude in the sense, जब आप इस जर्नी में अपना स्टार्ट करते हो, अपनी जर्नी स्टार्ट करते हो, तो बहुत सारी चीज़ें होंगी, बहुत सारी प्रॉब्लम्स आने वाली हैं। कई बार आपकी प्रॉब्लम्स आपके, अ, बिजनेस से रिलेटेड होगा, कई बार प्रॉब्लम्स आपके लाइफ से रिलेटेड होगा, कई बार प्रॉब्लम अगर आप स्टडी कर रहे हो तो स्टडी से रिलेटेड होगा, या जॉब कर रहे हो तो जॉब से रिलेटेड होगा। बट जितने भी डायरेक्ट सेलर सक्सेसफुल हुए हैं वो कहीं ना कहीं अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करना जानते हैं। अगर उनके पास उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं है तो वो रास्ता जानते हैं कि इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन मुझे कैसे निकालना है। और स्टार्टिंग टाइम में क्या होता है ना, बहुत बार, अ, चीज़ों को हम लाइट वे में रखते हैं। तो उस टाइम पर मेरा मानना ये है कि हमें अपने, अ, अप्लायंस यानी कि जो हमारे सीनियर्स होते हैं डायरेक्ट सेलिंग में, हमें उनकी हेल्प लेनी चाहिए। तो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स कहीं ना कहीं इस तरीके से ऑटोमेटिकली अपने अंदर डेवलप हो जाती हैं और एक समय पर, एक समय पर ऐसा होगा कि आप अपनी प्रॉब्लम खुद सॉल्व करना सीख जाओगे। तो दूसरी ये स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट है जो डायरेक्ट सेलिंग के अंदर हमें सक्सेसफुल बना सकते हैं। थर्ड जो चीज़ होता है, जितने भी डायरेक्ट सेलर होते हैं वो काम करना जानते हैं, वो काम करना जानते हैं और काम करते भी हैं रेगुलर बेसिस पर। क्योंकि आप देखो ना, अगर कोई एक क्रूज़ है, अगर एक क्रूज़ जो होता है, एक शिप होता है जो पानी के अंदर चलता है, उस शिप को स्टार्टिंग में पहले हमें डायरेक्ट, हमें पहले, अ, डायरेक्शन देना होगा, यानी कि एक तरीके से आपको गोल सेट करना होगा कि मुझे इस लोकेशन पर जाना है। लेकिन जब आपने लोकेशन सेट कर दिया, फिर आपको, अ, ड्राइव करना होगा क्रूज़ को, आपको कंसंट्रेट करना होगा उस डायरेक्शन पर। उसी तरीके से इस बिज़नेस में भी होता है कि आपको काम करना होगा। बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारे लोगों के पास ड्रीम्स है, विज़न है, प्रॉब्लम सॉल्विंग करना भी जानते हैं, बट वो वर्क नहीं करते हैं। Even this thing apply to me also, अगर मैं वर्क नहीं करूँगा तो ऑटोमेटिकली मेरी टीम ग्रो नहीं करेगी। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं होता है एक डायरेक्ट सेलर के अंदर जो सक्सेसफुल होते हैं। एंड जो फोर्थ पॉइंट होता है, जितने भी डायरेक्ट सेलर को आप मिलोगे जो सक्सेसफुल हैं, वो एक बहुत अच्छे टीचर होते हैं। उनको पता होता है कि किसी भी पर्सन को कैसे टीच करना है, चाहे वो बहुत ज़्यादा जानता हो, चाहे वो बहुत अच्छे से नॉलेजफुल पर्सन नहीं हो, वो लोगों के सामने उनको बताना जानते हैं, उनको टीच करना जानते हैं। और सबसे बेस्ट चीज़ मुझे लगती है डायरेक्ट सेलिंग के अंदर, अगर आपके अंदर ये स्किल्स नहीं भी हैं तो भी आप अपने अंदर धीरे धीरे डेवलप कर लेते हो। एंड फोर फिफ्थ इंपॉर्टेंट जो पॉइंट होता है, जितने भी डायरेक्ट सेलर होते हैं वो लाइफ टाइम स्टूडेंट होते हैं। क्योंकि अगर आपके अंदर ये एटीट्यूड आ गया कि मुझे तो सब कुछ आता है, अब मुझे कुछ सीखने की ज़रूरत नहीं है, वहीं पर आप इस बिज़नेस से, इस बिज़नेस में फ़ेल हो जाते हो। क्योंकि आपको भी पता है आज के टाइम में जो हमारा जो सोसाइटी है, हमारा जो आज का जो टेक्नोलॉजी वाला सिचुएशन है, ये बहुत तेज़ी से, बहुत तेज़ी से चेंज हो रहा है। तो अपने आप को अपडेट वही इंसान रख सकता है जो लाइफ टाइम स्टूडेंट होता है, जो हर दिन कुछ ना कुछ अपने बिज़नेस से रिलेटेड और अपने स्किल्स को इम्प्रूव करने से रिलेटेड सीख रहा हो। तो अगर आप एक स्टूडेंट हो, सीखने के लिए रेडी हो, तो इस बिज़नेस के अंदर आप बहुत अच्छे ग्रो करने वाले हो, बहुत जल्दी सक्सेसफुल बनने वाले हो। एंड द लास्ट पॉइंट, जितने भी लोग डायरेक्ट सेलिंग में सक्सेसफुल बने हैं वो एक लीडर होते हैं। एक लीडर होते हैं और लीडर का मतलब सिंपल सा वो होता है, लीडर का मतलब ये नहीं कि जो केवल बोल रहा हो। लीडर का मतलब ये होता है अगर अगर आप उस इंसान के साथ में हो, आप उनके साथ में हो, उनकी एक्टिविटी देख रहे हो, आपको खुद ब खुद इन्फ्लुएंस इन्फ्लुएंस होगा कि मुझे भी इस बिज़नेस के अंदर ऐसे वर्क करना है, मुझे भी इस बिज़नेस के अंदर कहीं ना कहीं अपनी स्किल्स को डेवलप करना है, मुझे भी अपने बिज़नेस के अंदर और भी लीडर्स क्रिएट करने हैं। तो ये सारी चीज़ें अगर आपके अंदर हैं, अगर आप इन सारी स्किल्स को डेवलप कर रहे हो या फिर अभी नहीं किए हो तो करना चाहते हो, तो कहीं ना कहीं आप इस बिज़नेस के अंदर सक्सेसफुल बन सकते हो। So this all from my side. Thank you all of you.